Hello guys, welcome to HTML tutorial series. Guys, आज के इस लेक्चर के इनसाइट हम डिस्कस करेंगे HTML text formatting के ऊपर। गाइस, इस लेक्चर को आप लास्ट मोमेंट तक वॉच करें क्योंकि ये लेक्चर आपके लिए बहुत ज़्यादा यूजफुल होने वाला है। तो चलिए शुरू करते हैं। गाइस, अगर आप अपने HTML डॉक्यूमेंट के इनसाइड टेक्स्ट की फॉर्मेटिंग करना चाहते हैं तो HTML ने हमें कुछ टैग्स दिए हैं जिनकी हेल्प से हम अपने HTML डॉक्यूमेंट के इनसाइड text formatting कर सकते हैं। तो सबसे पहले उन टैग्स को समझ लेते हैं। तो गाइस, यहाँ पर ये जो टैग्स आप देख रहे हैं ये सारे के सारे text formatting tags हैं और इनकी हेल्प से हम अपने HTML डॉक्यूमेंट के इनसाइड text formatting कर सकते हैं। तो चलिए इनको समझने की कोशिश करते हैं। इसे बोल्ड टैग कहा जाता है। इसका यूज़ किसी टेक्स्ट को बोल्ड करने के लिए किया जाता है। इसे स्ट्रॉन्ग टैग कहा जाता है। अगर किसी टेक्स्ट को इम्पोर्टेंट शो करना चाहते हो तो आप इसका यूज़ कर सकते हो। इसका इफेक्ट भी बोल्ड टैग की तरह ही दिखाई देगा। यहाँ पर ये जो टैग है इसे इटैलिक टैग कहा जाता है। किसी टेक्स्ट को इटैलिक दिखाना चाहते हो तो इसका यूज़ आप कर सकते हो। यहाँ पर ये जो टैग आप देख रहे हो इसे एम्फेसाइज्ड टैग कहते हैं और इसका यूज़ किसी टेक्स्ट को एम्फेसाइज करने के लिए किया जाता है। ये बिल्कुल इटैलिक टैग जैसा ही इफेक्ट शो करता है। यहाँ पर ये जो टैग आप देख रहे हैं इसे मार्क टैग कहते हैं और इसका यूज़ किसी टेक्स्ट को मार्क करने के लिए किया जाता है। ये जो टैग है इसे बिग टैग कहा जाता है। किसी भी टेक्स्ट का डिफ़ॉल्ट साइज 16 पिक्सल होता है और उससे बड़ा अगर आप उस टेक्स्ट का साइज़ दिखाना चाहते हो तो आप बिग टैग का यूज़ कर सकते हो। ये जो टैग आप देख रहे हैं इसे स्मॉल टैग कहा जाता है और इसका यूज़ किसी टेक्स्ट का जो साइज़ है उसे स्मॉल दिखाने के लिए हम करते हैं। यानी किसी टेक्स्ट का डिफ़ॉल्ट साइज़ 16 पिक्सल होता है और उससे भी स्मॉल दिखाना चाहते हो इसका यूज़ कर सकते हो। ये जो टैग है इसे डिलीट टैग कहते हैं और इसका यूज़ किसी टेक्स्ट को ऐसा शो करने के लिए किया जाता है कि मान लो वो डिलीट हो चुका हो। जैसे कि ई कॉमर्स Website होती है, वहाँ पर दो प्राइस आपको दिखाई देते हैं और एक प्राइस के ऊपर लाइन खींची हुई रहती है, तो उसे पता चलता है कि मार्केट में इसका प्राइस ये है और हमारा प्राइस ये है। ठीक है, तो यहाँ पर हम डिलीट टैग के थ्रू ऐसा कर सकते हैं। यहाँ पर ये जो टैग आप देख रहे हैं इसे अंडरलाइन टैग कहते हैं और इसका यूज़ किसी टेक्स्ट के नीचे अंडरलाइन खींचने के लिए किया जाता है। ऐसा ही काम हम इंसर्ट टैग के थ्रू भी कर सकते हैं। इसकी हेल्प से भी हम किसी टेक्स्ट के नीचे अंडरलाइन खींच सकते हैं। यहाँ पर ये जो टैग आप देख रहे हैं इसे सब स्क्रिप्ट टैग कहा जाता है और इसका यूज़ किसी टेक्स्ट के बेस में कुछ दिखाने के लिए करते हैं। जैसे कि हम लिखते हैं एच टू ओ, तो टू जो होता है वो एच के बेस में होता है। यहाँ पर ये जो टैग आप देख रहे हैं इसे सुपर स्क्रिप्ट टैग कहते हैं और इसका यूज़ किसी टेक्स्ट के पावर में कुछ दिखाने के लिए करते हैं। जैसे एक्स की पावर हम टू लिखना चाहते हैं तो हम इसकी हेल्प से लिख सकते हैं। तो चलिए इनको अप्लाई करके देखते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले मैं बोल्ड टैग को अप्लाई करके बताता हूँ। यहाँ पर मैंने लिखा यश पोगरा। अब इस टेक्स्ट को मैं बोल्ड बनाना चाहता हूँ तो मैं यहाँ पर क्या यूज़ करूँगा, बोल्ड टैग।
चलिए रन करके आपको बताता हूँ। राइट क्लिक करते हैं, ओपन इन ब्राउज़र वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करते हैं। आप देख सकते हैं रन हो चुका है। हमें ये जो यश पोगरा है बोल्ड दिखाई दे रहा है। अगर हम स्ट्रॉन्ग टैग का यूज़ करेंगे तो तब भी ये बोल्ड ही दिखाई देगा, लेकिन जो ट्रांसलेटर है वो इसको इम्पोर्टेंट टेक्स्ट मानेगा। मैं रीलोड कर रहा हूँ यहाँ पर, आप देख सकते हैं बोल्ड ही दिखाई दे रहा है, वैसे ही आउटपुट आपको दिखाई दे रहा है, लेकिन इसका जो मीनिंग है वो अलग है। अगर किसी टेक्स्ट को इम्पोर्टेंट दिखाना चाहते हो तो आप इसका यूज़ कर सकते हो। अब मान लीजिए कि मैं इसे इटैलिक दिखाना चाहता हूँ तो मैं यहाँ पर I tag use करूँगा। आप देख सकते हैं इटैलिक दिखाई दे रहा है। यही काम हम ई एम टैग के थ्रू भी कर सकते हैं, यानी कि एम्फेसाइज्ड टैग के थ्रू भी हम ये काम कर सकते हैं। आप देख सकते हैं बिल्कुल वैसा ही आउटपुट आपको दिखाई दे रहा है। अब मान लीजिए कि इसे मुझे मार्क करना है तो मैं यहाँ पर मार्क टैग का यूज़ करूँगा। आप देख सकते हैं मार्क हो चुका है। अभी इसका जो साइज़ है हम इसको बड़ा करके देखते हैं, तो मैं यहाँ पे बिग टैग यूज़ कर रहा हूँ। आप देख सकते हैं इसका साइज़ बड़ा हो चुका है। अब मैं इसका साइज़ स्मॉल करना चाहता हूँ तो मैं यहाँ पे स्मॉल टैग यूज़ कर रहा हूँ। तो आप देख सकते हैं स्मॉल हो चुका है। गाइज अब मैं यहाँ पर डिलीट टैग का यूज़ कर रहा हूँ। तो आप देख सकते हैं कि इस तरीके से आपको ई कॉमर्स साइट पर जो प्राइस है वो दिखाई देता है। जो ओल्ड प्राइस होता है वो ऐसे कटा हुआ रहता है और जो न्यू प्राइस रहता है वो बिल्कुल फ्रेश रहता है। ठीक है, अब मैं यहाँ पर अंडरलाइन टैग का यूज़ कर रहा हूँ। आप देख सकते हैं इससे जो टेक्स्ट है उसके नीचे अंडरलाइन आ जाता है और यही काम हम इंसर्ट टैग से भी कर सकते हैं। अब जो टैग के बारे में बता रहा हूँ वो सब स्क्रिप्ट टैग है और इसका यूज़ कैसे करते हैं वो बता देता हूँ आपको। सबसे पहले मैं यहाँ पे लिख देता हूँ एच और अब टू को मुझे बेस में दिखाना है तो मैं यहाँ टू लिखूँगा और मैं इस तरीके से यूज़ करूँगा और यहाँ मैं ओ लिख दूँगा। अब आप देख सकते हैं यहाँ पर मैंने एच टू ओ लिख दिया है। अब मैं यहाँ पर आपको सुपर स्क्रिप्ट टैग का यूज़ करके बताता हूँ। मैंने यहाँ लिखा एक्स और टू को मैं इसके इनसाइड लिखूँगा। अब मैं यहाँ पे रिलोड करके आपको बताता हूँ, आप देख सकते हैं यहाँ एक्स की पावर में टू है। तो गाइस आज के इस लेक्चर की इनसाइट हमने डिस्कस किया text formatting के ऊपर। I hope कि आपको ये लेक्चर बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए बाय बाय।